तो hello guys, welcome back to new video session. आप सबका rojgar live की इस क्लास में स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब एकदम बढ़िया हो, बेहतरीन हो और बढ़िया से अपनी अगली परीक्षा की तैयारी में लगे हुए हो। आज के इस सेशन के अंदर हम बात करेंगे आपके कुछ कॉमन सवाल आ रहे हैं उनको लेकर, जैसे कि सर आंसर की कब तक अपलोड होगी, काफ़ी सारे बच्चों ने ये कमेंट किया है, और रिजल्ट कब तक डिक्लेयर हो जाएगा, नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, इसको लेकर भी आपके सवाल है। और ये डॉक्स आपको तैयार रखने, यानी कुछ दस्तावेज आपको बिल्कुल अच्छे से तैयार कर लेने हैं। क्यों कर लेने हैं इसको लेकर मैं आगे आपको बताने वाला हूं। तो देखिए यहाँ पर हम बात करें तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन एक आपका डिक्लेयर हुआ स्किल टेस्ट को लेकर। थोड़ा सा इसको देख लीजिए, जिन बच्चों का स्किल टेस्ट होना यानी जिस पोस्ट के अंदर स्किल टेस्ट लागू हुआ है, देखिए सबका स्किल टेस्ट नहीं होगा, खाली जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट है, एलडीसी है, यूडीसी है, स्टेनोग्राफर है, इन पोस्ट के लिए क्या होगा स्किल टेस्ट। तो स्किल टेस्ट को लेकर इन्होंने ये बात एकदम स्पष्ट कर दी है कि जो हम स्कूल स्किल टेस्ट है वो सीबीटी का जो आपका रिजल्ट है, यानी सीबीटी एग्जाम का जो आपका रिजल्ट है वो रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद में आपका स्किल टेस्ट लेंगे और वही बच्चे स्किल टेस्ट में पार्टिसिपेट करेंगे जो बच्चे इस एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे। ठीक है, तो हो सकता है कि दो गुना को बुलाया जाए, हो सकता है कि पांच गुना को बुलाया जाए, कितने गुना बुलाए जाएंगे ये अभी स्पष्ट नहीं किया है कि भाई टाइपिंग टेस्ट के लिए एक पोस्ट के लिए दो लोगों को भी बुला सकते हैं और पांच लोगों को भी बुला सकते हैं और चार लोगों को भी बुला सकते हैं। लेकिन है ये आपका दिया हुआ है कि ये एक आपका जो है क्वालिफाइंग नेचर है, ठीक है, यानी क्वालिफाइंग करना इसको आपको, इसमें मार्क्स आपको नहीं दिए जाएंगे। ये बात होगी जिनका स्किल टेस्ट है उनके बारे में। टाइम कितना मिल सकता है, तो मुझे ये लगता है कि स्किल टेस्ट को लेकर बच्चे इसलिए परेशान है कि टाइम कितना मिलेगा। पहली बात तो अभी आपके पास में टाइम है, अगर आपको लगता है कि आपने अच्छा स्कोर किया, अच्छा स्कोर का मतलब ये है कि 80 आउट ऑफ आपको लग रहा है कि आपने 60 प्लस किया है, तो फिर आपको सोचने विचारने की जरूरत नहीं है, आपको ये स्टेप लेना पड़ेगा कि आप आगे स्किल टेस्ट की तैयारी करें। और जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा तो रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद में 15 से लेकर 20 दिन तक का टाइम आपको मिल सकता है। बस 15 से 20 दिन का टाइम आपको दिया जा सकता है एग्जाम रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद में कि भी अब आपका टाइपिंग टेस्ट है, तो 15 से 20 दिन का समय आपको दिया जा सकता है। इससे ज्यादा हम एम से उम्मीद नहीं कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद में आगे सवाल आपका ये है कि भाई क्या इसके अंदर जो है डॉक्यूमेंट्स आपको क्यों तैयार करना। इन्होंने ये एकदम स्पष्ट लिखा है कि परिणाम घोषित होने के बाद सभी सफल उम्मीदवार जिन्हें सीट आवंटित की गई है उन्हें परिणाम घोषित होने के 5 दिनों के भीतर दस्तावेज सत्यापन और आगे की आवश्यक कार्रवाई के लिए संबंधित आवंटित संस्थान में रिपोर्ट करना होगा। अब जरा इस बात को ध्यान से सुनिए। देखिए, अभी आपको ये नहीं पता है कि भाई आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, लेकिन ये आपको अपने आप से उम्मीद रखना चाहिए। अगर आपका स्कोर ठीक ठाक है तो रिजल्ट आने के बाद आपको पांच दिन का ही समय दिया जाएगा और संबंधित जगह पर आपको क्या करवाना, दस्तावेज सत्यापन करवाना। ऐसे नहीं कि सब के सबको दिल्ली बुला लिया जाए, मुझे लगता है ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। जैसे राजस्थान वालों को जोधपुर बुला लिया जाएगा, एमपी वालों को भोपाल बुला लिया जाएगा, यूपी वालों को पटना बुला लिया जाएगा। इस प्रकार से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम होगा, दस्तावेज सत्यापन का काम होगा। तो जिन अभ्यर्थियों को उम्मीद है उनको जो डॉक्यूमेंट्स है ना वो सारे अच्छे से तैयार करवा लेना। जैसे एक मैं आपसे नॉर्मली बात करूं तो जो ओबीसी का सर्टिफिकेट होता है ना, ओबीसी का सर्टिफिकेट ये दो तरह के होते हैं। एक तो आपका होता है स्टेट का सर्टिफिकेट और एक होता है आपका सेंटर का सर्टिफिकेट, एक होता है आपका सेंटर का सर्टिफिकेट। अब ये आपको ध्यान में रखना है कि बहुत सारे बच्चों के पास स्टेट वाला तो होता है लेकिन सेंटर वाला नहीं होता है। तो कल को किसी बच्चे के प्रॉब्लम हो सकती है कि वो स्टेट वाले को मान्य ना करे क्योंकि ये ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है, तो सेंटर वाला भी बनवा लेना। क्योंकि ऐसा ही क्या होता है, दिल्ली पुलिस के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में देखने को मिलता है कि स्टेट वाले को नहीं मानते हैं, सेंटर वाला बनवाना पड़ता है। तो आपके जो डॉक्यूमेंट्स है जिसके अंदर हम ये भी बात कर सकेंगे, जो ईडब्ल्यूएस वगैरह का सर्टिफिकेट हो गया, ये सब आपको क्या कर लेना है, ये डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार कर लेना है। और ये बात इन्होंने एकदम स्पष्ट लिखी है कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स है ना वो चार अप्रैल के बाद के होने चाहिए। ये ये भी मैंने देखा था, इस नोटिफिकेशन में पढ़ा था कि चार अप्रैल के बाद बाद में जो है चार अप्रैल दो हजार तेईस के बाद के आपके डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। जो भी आपके प्रमाण पत्र होते हैं, चाहे वो आपका इनकम टैक्स इनकम वाला हो, चाहे आपका ओबीसी सर्टिफिकेट हो, चाहे आपका जो भी आपके जितने भी सर्टिफिकेट है उनके बारे में, ठीक है। इसके बाद में नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, तो देखिए सीबीटी परीक्षा एक पद के लिए कई पालियों में आयोजित की जाती है। एक जो परीक्षा है एक पोस्ट के ऊपर, अगर एक पोस्ट के ऊपर आपकी जो परीक्षा है वो अलग अलग शिफ्ट के अंदर कंडक्ट होती है तो फिर नॉर्मलाइजेशन होगा, अन्यथा नहीं होगा। अब आप में से एक सवाल ये होगा कि सर इस प्रकार तो डोमेन का नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, तो बिल्कुल भाई डोमेन का नॉर्मलाइजेशन मुझे तो नहीं लगता कि होगा। क्यों? क्योंकि डोमेन जो पार्ट है वो एलडीसी की पोस्ट के लिए एक ही शिफ्ट के अंदर हुआ है, तो एक शिफ्ट वालों का नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। अटेंडेंट की जो पोस्ट है, अटेंडेंट की जो पोस्ट है, आपने देखा कि अटेंडेंट की पोस्ट के लिए भी जो है डोमेन एक ही शिफ्ट के अंदर हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, हाँ अटेंडेंट की अलग अलग पोस्ट है वो बात अलग है, लेकिन एक पोस्ट के लिए अगर एक एक ही पारी में एग्जाम हुआ तो नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, अगर अलग अलग हुआ है तो हो सकता है। अब ऐसे में यह सवाल हो सकता है कि जो पेपर वन है ना, जो आपका पेपर वन है, पेपर वन की अगर बात करें तो इसके अंदर अलग अलग शिफ्ट के अंदर एग्जाम हुआ है तो हो सकता है नॉर्मलाइजेशन हो जाए, बाकी संभावना बहुत कम है नॉर्मलाइजेशन की, ठीक है। तो हो भी सकता है और नहीं नहीं भी हो, दोनों बातें हैं, यानी कम चांस है नॉर्मलाइजेशन होने के, सीधी बात यह है, ठीक है।
और इसके बाद में सवाल ये कि सर इसकी जो ऑफिशियल आंसर की है वो कब तक डिक्लेयर हो जाएगी? तो ऑफिशियल आंसर की के लिए मुझे ये लगता है कि आपको बहुत लंबा इंतजार नहीं करना है। ऑफिशियल जो आपकी आंसर की है वो आने वाले सात से लेकर दस दिन के अंदर जारी कर दी जाएगी, ठीक है। सात से लेकर दस दिन का टाइम लगेगा। जैसे ही आंसर की आएगी हम आपको अपडेट दे देंगे। अगर कोई नई, नया साथी ये सेशन देख रहा है, कोई नया बच्चा वीडियो देख रहा है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले। और जैसे ही आपकी आंसर की आ जाएगी, ऑब्जेक्शन विंडो ओपन होगा। अगर ओपन होगा तब आंसर की आने के लगभग 10 से 15 दिन के अंदर जो है आपका रिजल्ट डिक्लेयर होने की पूरी पूरी क्या रहेगी, संभावना रहेगी। कहने का मतलब यह है कि अब इनका जो प्रोसेस है ना वो मुझे नहीं लगता है कि एक महीने से ज्यादा का रहेगा, यानी एक महीने में ये तमाम जो कार्रवाइयां हैं ये हो जाएगी वन मंथ के अंदर, ठीक है। वन मंथ के अंदर तमाम कार्रवाइयां हो जाएगी और रिजल्ट आने के ये कह रहे हैं कि पांच दिन के भीतर आपको सभी दस्तावेज तैयार कर लेने हैं, पांच दिन के भीतर ही आपके डॉक्यूमेंट्स चेक कर दिए जाएंगे। तो मुझे लगता है कि इसमें पोस्टिंग में भी बहुत लंबा समय नहीं लगेगा, यानी एक से दो महीने में सबको लगता है कि ड्यूटी मिल जाएगी, ठीक है। अब देखो मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि एम्स एक ऐसी बॉडी है जिसका जो एग्जाम, एग्जाम कंडक्ट करवाने वाला बोर्ड है उसका एक ही काम है, खाली एग्जाम वाला ही। एसएससी के तो हजारों एग्जाम्स होते हैं, अलग-अलग जो पोस्ट के लिए एग्जाम होते हैं, इसलिए उनके अंदर टाइम लगता है। ये अपना काम क्या कर रहा है, इंडिविजुअल कर रहा है, तो ऐसे में इनको कोई टाइम नहीं लगेगा। इनका यही काम है कि हम जल्दी जल्दी ये सारा प्रोसेसिंग कंप्लीट करें, यही काम इनके हाथ में है, तो ज़्यादा आपको वेट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कुछ बच्चे ये कह रहे थे कि सर अब आगे क्या तैयारी करें, किसकी करें, तो इसको लेकर मैं अलग एक वीडियो सेशन आप लोगों के लेकर आऊंगा। उसके अंदर हम बात करेंगे कि आगे कौन सी आपके लिए अच्छी वैकेंसी हो सकती है, कौन सी वैकेंसी आने वाली है, इन तमाम चीजों को लेकर बात करेंगे। बाकी जो बच्चे एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं या एसएससी के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए लगातार हमारी लाइव क्लासें और वीडियो क्लासेज रहेगी, तो वो लोग जरूर देखते रहें और पढ़ते रहें। और हम मिलते हैं आगे नए वीडियो सेशन में, तब तक के लिए आप सभी को thank you. जय हिंद, जय भारत।